नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं linear regression forecast indicator LRF indicator जो है उस पर आप स्ट्रेटजी कैसे क्रिएट कर सकते हैं streak में, उसको कैसे बैक टेस्ट कर सकते हैं और उसको कैसे आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं, तो ये बताने वाला हूँ। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया हुआ था LRFIndicator स्कैनर से जो है आप streak पे कैसे स्टॉक फाइंड कर सकते हैं और अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से कैसे आप उसको बाय और सेल कर सकते हैं। तो ये हो गया। इसके पहले जो है मैं आपको एलआरएफ का जो समरी होता है थोड़ा बहुत वो बता दूं। LRFIndicator होता क्या है और इसको किस लिए यूज करते हैं। LRFIndicator की हेल्प से जो है आप फ्यूचर प्राइस प्रेडिक्ट करने का काम कर सकते हो पास्ट वैल्यू को लेते हुए। ये जो है आपका मेनली मूविंग एवरेज की तरह ही काम करता है, लेकिन ये मूविंग एवरेज से सटीक इंफॉर्मेशन आपको देगा कि ट्रेंड जो है किस डायरेक्शन में आपको जा रहा है। मेनली यहाँ पे देख लो, ये आपका simple moving average red line वाला है और ये जो ब्लैक लाइन है वो आपका जो है LRFIndicator है। ये देखो आपको कितना सटीक ट्रेंड बता रहा है कंपेयर टू आपका सिंपल मूविंग एवरेज। तो यहाँ पे आपको चीज़ें जो है बहुत क्लियरली पता चलती रहेंगी कि चीज़ें जो है कैसे मूव कर रही है। ये रिलायंस का आपको चार्ट है। LRFIndicator जो है मेनली स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में अगर आप ट्रेड करोगे तो बहुत ही सूटेबल है। जैसे मान लो स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल हो गया या फिर अपसाइड हो गया, ये आपको बहुत ही हेल्प करेगा। अगर मान लो LRFIndicator अपसाइड में है तो आप बाई जा सकते हो, लॉन्ग में जा सकते हो और जो भी आपका शॉर्ट पोजीशन है, शॉर्ट सेल है, या तो उसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हो या एग्जिट कर सकते हो। अगर मान लो आपका LRFIndicator डाउन ट्रेंड में है तो आप शॉर्ट कर सकते हो, जो भी आपके लॉन्ग पोजीशन है, बाई पोजीशन है, उसमें आप एग्जिट कर सकते हो या प्रॉफिट बुक कर सकते हो। ये आपका आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट है। यहाँ पे देख लो आपको जो सिंपल है, आपको सिंपल मूविंग एवरेज का स्ट्रेट लाइन जो है चाहिए दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको अपसाइड डाउन साइड पता नहीं चल रहा कि मैं चीज़ें कहाँ पे ट्रेड लूँ, कहाँ पे एग्जिट करूँ, लेकिन आपको जो है ये LRFIndicator की हेल्प से आपको चीज़ें दिख रही हैं कि ट्रेंड आपको किस डायरेक्शन में था और ट्रेंड यहाँ पे चेंज होता हुआ दिखा है, ट्रेंड यहाँ पे आपका किस डायरेक्शन में था और यहाँ पे ट्रेंड चेंज होता हुआ दिखा है। तो ये आपको LRFIndicator बहुत अच्छे तरीके से हेल्प कर पाएगा compare to other moving averages जो आप यूज करते हो। अब मैं इसी के हेल्प से जो है आपको स्ट्रेटजी क्रिएट कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कैसे जो है उसको आप इंप्लीमेंट करोगे स्टॉक्स पे। यहाँ पे जो है आप streak डॉट टेक जो है इसको आप ओपन कर लो। यहाँ पे देख लो आप जो फ्री ट्रायल भी स्टार्ट कर सकते हो, ये भी आपको बेनिफिट ये आपको देता है। यहाँ पे मैं लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप पांच ब्रोकर से लॉगिन कर सकते हो, Zerodha Kite, ICICI Direct, Upstox, Angel One और फाइव पैसा। अगर किसी पांच ब्रोकर में किसी का अकाउंट नहीं है आपके पास, साइन अप पे क्लिक करो और किसी एक का भी अकाउंट ओपन कर लो। मेरे पास जीरोधा काइट है तो मैं यहाँ से लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद ये आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। मैं पहले डैशबोर्ड आपको समझा दूं, चीज़ें आपके लिए सही रहेंगी। मेरा जो है सीरीज ऑफ वीडियो अवेलेबल है streak को लेके, तो जो भी आपको कंफ्यूजन है बेसिक्स के लेके जो है, जो भी आपके कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजीज हैं सब पे अवेलेबल है और चीज़ें मैंने सिंपल वे में बता रखी है, आप वहाँ से जाके देख सकते हो और चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकते हो। यहाँ पे देख लो पोजीशन है, जो भी आपका ओपन पोजीशन होगा यहाँ दिख जाएगा। होल्डिंग्स में कुछ भी है आपके पास तो यहाँ दिख जाने वाले हैं। आपका मान लो यहाँ पे कोई भी आपका ओपन ऑर्डर है यहाँ पे दिख जाएगा।
जो ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो चुका है यहाँ दिख जाएगा। यहाँ पे आपने कुछ लाइव ट्रेड डिप्लॉयड किए हैं, यहाँ दिखने वाला है। पेपर ट्रेड डिप्लॉयड किए हैं, यहाँ दिखने वाला है। स्कैनर्स डिप्लॉय किए हैं कंडीशंस लगा के आपको स्टॉक फाइंड करने के लिए, तो वो यहाँ दिखने वाले हैं। streak जो है वो प्रोफेशनल के साथ काम करती है, तो इसके इनबिल्ट स्ट्रेटजीज हैं, जो भी आपको स्ट्रेटजीज देखनी है व्यू ऑल पे क्लिक करके आप देख सकते हो और इंप्लीमेंट कर सकते हो। यहाँ पे स्कैनर्स हैं, यहाँ पे ऑलरेडी इनबिल्ट स्कैनर्स हैं, व्यू ऑल पे क्लिक करके आप स्कैनर्स देख सकते हो और इंप्लीमेंट कर सकते हो। यहाँ पे टॉप मूवर्स हैं, डे वाइज है, आपको वीक वाइज है, और यहाँ पे जो है आपको वो मंथ वाइज है, जो भी आपको देखना है, जैसे भी आपको देखना है यहाँ से आप देख सकते हो। तो ये हो गया। यहाँ से आप स्कैनर्स क्रिएट कर सकते हो। ऑलरेडी मैंने इसके बारे में बता रखा है, मैंने लास्ट स्कैनर क्रिएट किया हुआ था LRF का, बुलिश का और बियरिश का वीडियो अवेलेबल है। आज मैं क्रिएट करने वाला हूँ स्ट्रेटजीज, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अगर आपको कंडीशंस पता है तो क्रिएट स्ट्रेटजी पे क्लिक करें और यहाँ पे स्ट्रेटजी नेम पुट करके कंडीशंस आप पुट कर सकते हैं। मेरे पास कंडीशंस ऑलरेडी रिटर्न है, मैं जो है उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आपको बस उस पर क्लिक करना है, कॉपी करना है और चीजें अपने आप को इंप्लीमेंट करनी है। यहाँ पे देख लो आपका linear regression strategy LRF indicator strategy जो है यहाँ पे ऑलरेडी है आपका। यहाँ पे जो ऑलरेडी एंट्री और exit conditions with stop loss जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपको कुछ नहीं करना, सीधे यहाँ पे कॉपी स्ट्रेटजी का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक करो। यहाँ पे आप लिख दो LRF, यहाँ पे S T R A T G Y मैंने यहाँ पे पुट कर दिया और यहाँ पे मैं कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये जो मेरा स्ट्रेटजी है वो कॉपी हो चुका है। यहाँ पे आपको देखो बाई करना है, सेल करना है, जो भी आपका रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। मेरा रिक्वायरमेंट बाइंग का है तो मैंने बाइंग का कंडीशंस लगाया हुआ है यहाँ पे। अगर आपका रिक्वायरमेंट सेलिंग का होगा तो यहाँ पे आप सेलिंग कंडीशंस लगा के स्टॉक्स को उसी हिसाब से सेल कर सकते हो। मेरा बाइंग कंडीशन से मैंने लगा दिया है। यहाँ पे जो कंडीशंस आपको लिखी हुई है इसका जो है लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहाँ पे देख लो, अगर आपको स्टॉक्स ऐड करना है या डिलीट करना है तो डिलीट आप यहाँ से कर सकते हो। देखो डिलीट आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आपको स्टॉक्स ऐड करने हैं, ऐड स्टॉक्स पे क्लिक करो। मान लो आपको ऐड करना है HDFC लाइफ, तो यहाँ पे आप HDFC life search करना, यहाँ पे आपको स्टॉक्स चला आएगा। प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, ये आपका ऐड हो गया। डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना तो आपका HDFC लाइफ जो है वो ऐड हो चुका है। तो ऐसे करके जो भी आपके स्टॉक्स हैं उसको आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे चार्ट जो है वो आपका कैंडल स्टिक है, हिकिनासी है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो आप चूज कर लो। कैंडल इंटरवल का मतलब होता है आप किस टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हो। आप डे वाला मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो डे रखना, अगर आप फाइव मिनट्स में करते हो तो चूज कर सकते हो, टेन मिनट चूज कर सकते हो, फिफ्टीन मिनट चूज कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है। यहाँ पे देख लो क्वांटिटी टाइप ऑलरेडी यहाँ पे लिखी हुई है, ऑलरेडी यहाँ पे एंट्री कंडीशंस और एग्जिट कंडीशंस लिखा हुआ है। एक कंडीशंस मैं आपको और बता दूं, सर मान लो मुझे क्वांटिटी बेस्ड नहीं करना, मैं बिगनर्स हूँ और मैं चाह रहा हूँ पर स्टॉक से मेरा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ या ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर का Investment ना हो, तो यहाँ पे देखो पोजीशन साइजिंग टाइप है, इस पर आप क्लिक कर दो और यहाँ पे कैपिटल बेस्ड है, इस पर आप क्लिक कर देना। जैसे ही कैपिटल बेस्ड क्लिक करोगे देखो आपको यहाँ पे जो है अमाउंट मैक्सिमम एलोकेशन पूछेगा आपसे, तो मैक्सिमम एलोकेशन जो है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो है यहाँ पे डाल देना। जैसे ही डालोगे यहाँ पे देखो आपको कंडीशंस ऑलरेडी एंट्री और एग्जिट कंडीशन जो है मॉडिफाइड हो गया है, आपको कुछ नहीं करना।
ये कंडीशंस आपने पुट कर दिया, सब कुछ क्लियर है। यहाँ पे आ जाओ, ऑलरेडी बैक टेस्टिंग पीरियड आपको दिख रहा होगा। बैक टेस्टिंग पीरियड आप इसको चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपको सही लगता है, सूटेबल लगता है कि किस डेट को मुझे चेक करना है और ये स्ट्रैटेजी मेरे लिए वर्कआउट करती है नहीं करती है वो आपको चेक करना है, तो इसको आप चेंज करके आप टेस्ट भी कर सकते हो। मैं यहाँ पे सेव एंड बैक टेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, ये आपका जो कंडीशंस हैं, जो भी रिजल्ट्स हैं आपको वो दिखाने स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पे देख लो, जो भी आपके स्टॉक्स वाइज रिटर्न है और जो आपका एवरेज रिटर्न है, क्यूमुलेटिव रिजल्ट है, वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। और यहाँ पे ब्रोकरेज के साथ आप देख सकते हो कि ब्रोकरेज आपने पे किया है तो उसको हटा के कितना आपका क्यूमुलेटिव रिजल्ट आपको दिख रहा होगा। ये आपके स्ट्रेटजीज के जो है क्यूमुलेटिव रिजल्ट्स हैं, इसके आप डेट चेंज कर सकते हो, टाइम फ्रेम आप चेंज कर सकते हो। मान लो कोई थर्टी मिनट ट्रेड करता है तो मैं थर्टी मिनट चूज कर रहा हूँ और यहाँ पे जो है मैं रन एंड बैक टेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ, देखता हूँ ये आपको जो है वर्कआउट करता है नहीं करता है, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। आप टाइम फ्रेम चेंज कर दो, उसके हिसाब से आप देख सकते हो कि ये जो स्ट्रेटजी है वो रियली वर्कआउट करती है नहीं करती है। तो यहाँ भी देख लो थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में भी जो है रिजल्ट आपका सेम ही है। मैं फिर से बता दूं, मैं SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हूं। जो भी चीज़ें यहाँ बताई जा रही हैं वो सिर्फ इन्फॉर्मेशनल पर्पस के लिए आप यूज़ करें, लर्न करें, सीखें और उसको जो है आप इंप्लीमेंट करें। ये आपको streak जो है पेपर Trading प्रोवाइड करता है। अगर आप बिगनर्स हो तो आप स्टार्टिंग के टू थ्री मंथ्स जो है पेपर Trading करो, पहले कंफर्टेबल हो जाओ, उसके बाद रियल मनी लेके आना, चीजें अच्छी रहेंगी आपके लिए। streak जो है वो आपको रिकमेंडेशंस नहीं देता, ये जो आपका रिकमेंडेशंस नहीं है streak का, यहाँ पे देखो वन आवर वाले में रिटर्न जो है रिड्यूस हो चुका है, ऐसे करके आप देख सकते हो। streak जो है आपको स्टॉक्स का रिकमेंडेशंस नहीं देता, जो भी आपके कंडीशंस हैं, जो भी आपने कंडीशंस पुट कर रखी हैं उसके बिहाफ में जो भी स्टॉक्स फाइंड होता है वो आपको दे देगा फाइंड करके। जो भी आपका रिस्क प्रोफाइल हो उसके हिसाब से आप बाई सेल कर सकते हो, वो डिपेंड करता है आपके रिस्क प्रोफाइल के ऊपर। streak प्लेटफॉर्म इसलिए आपको हेल्प करता है कि आपको चीज़ें मैनुअली नहीं करनी। अगर मान लो ये चीज़ें आप मैनुअली करते निफ्टी 500 स्टॉक्स पे तो वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता। तो आप सीधा जो है एक बार में आप स्ट्रेटजी पुट कर दो, जो भी कंडीशंस में जो है कंपनी सेटिस्फाइड कर रही होगी, कंडीशंस ट्रू होगा, वो कंपनी का लिस्ट जो है आपको फाइंड करके दे देगा। आप जो है बस उस पर बाई या सेल जो भी आपका रिस्क प्रोफाइल है उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो ये चीजें हो गई। यहाँ पे एक चीज और देख लो, back test results are hypothetical results generated based on the conditions used on historical data and do not represent actual return और फ्यूचर रिटर्न। ये जो आपका रिटर्न है वो पास्ट डाटा पे अवेलेबल है। ये रिटर्न जो है आने वाले टाइम में आपको अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है। तो ये कोई कंफर्मेशन नहीं है, ये आपको जो है एक आइडिया देता है कि मेरी स्ट्रेटजी कैसी वर्कआउट कर रही है और मुझे कितने कैपिटल के साथ अपने पोर्टफोलियो में इसको लाना है और आगे जो है इसको ट्रेड करना है या इन्वेस्ट करना है। तो ये आपको आइडिया मिल जाएगा, लेकिन ये रिटर्न गारंटीड नहीं है, फ्यूचर में इससे अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, डिपेंड करता है मार्केट कंडीशंस कैसी हैं। अब यहाँ पे देखो शेयर का ऑप्शन है, अगर आपको यूट्यूब चैनल है या फिर कुछ भी है, आप टेलीग्राम ट्विटर पे एक्टिव हो तो यहाँ पे आप अलाउ कॉपी बैक टेस्ट पे क्लिक करो, ये स्ट्रेटजी अपने इन्वेस्टर के साथ शेयर कर सकते हो और उनको बता सकते हो कि ये मेरा स्ट्रेटजी है और इसका जो बैक टेस्ट रिजल्ट है वो ये है, आप इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लिंक जनरेट होगा, उसको आप कॉपी कर लो, जहाँ भी आपको शेयर करना है, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, लिंक्डइन हो गया, ट्विटर हो गया, वहाँ पे आप शेयर कर सकते हो इसको। सर ये मैंने स्ट्रेटजी डिप्लॉय कर रखी है, इसको मुझे लाइव करना है कि मतलब इस कंडीशंस के ऊपर जो भी आपको स्टॉक्स फाइंड हो वो मुझे पता चल जाए। तो यहाँ पे डिप्लॉयड ऑल का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे देखो मैंने क्या बोला था, twenty thousand rupees maximum allocation मैंने डाला हुआ था कैपिटल बेस्ड में, तो मेरा पर स्टॉक्स ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का एलोकेशन हो गया है, मतलब इससे ऊपर का Investments नहीं होगा। ये चीज़ समझ गए। यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, लाइव ट्रेड है, पेपर ट्रेड है। अगर आप फर्स्ट टाइम बिगनर्स हो तो कोशिश करो पेपर Trading करना। लाइव Trading जो है आप कर सकते हो, वहाँ पे आपको चीज़ें मिलेंगी, दिखेंगी, तो आप उसको डायरेक्टली जो है बाई सेल कर सकते हो रियल मनी के साथ। अगर आप फर्स्ट टाइम हो तो पेपर Trading करो। लाइव ट्रेड बता रहा हूँ कैसे आपको एक्टिव करना है, मतलब इसको लाइव करना है। स्ट्रेटजी साइकिल वन मतलब होता है आपने बाई किया तो सेल कर दो, सेल किया तो बाई कर दो। अगर आपका पोजीशन क्लोज हो गया तो वन स्ट्रेटजी साइकिल जो है कंप्लीट हो गया है, तो आप वन रख सकते हो इसको। सी एन सी नॉर्मल का मतलब होता है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आप इंट्राडे वाले ट्रेडर हो तो एम आई एस कर सकते हो इसको। स्ट्रेटजी कितने दिन के लाइव करना है आपको, one day, three day, one week, thirty days, तो आप लाइव कर सकते हो इसको। वेराइटी आपको रेगुलरली रहने वाला है, कैपिटल बेस ऑलरेडी है, मार्केट है, यहाँ पे क्लिक करना और लाइव ट्रेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। ये आपका ट्रेड जो है लाइव हो जाएगा। जब भी कंडीशंस ट्रू होंगी आपको स्टॉक्स फाइंड हो जाएंगे, उसके बेसिस पे, रिस्क प्रोफाइल के बेसिस पे आप बाय और सेल कर सकते हो। पेपर Trading में वही करना है, सिंपल इस पर क्लिक कर दो, सब कुछ सेम रहने वाला है, सब कुछ सेम रहने वाला है। यहाँ पे बस पेपर Trading के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। तो ये जो है आपका कंडीशन जो है लाइव हो गया पेपर Trading में, मतलब यहाँ पे आपका रियल मनी इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन जो रिटर्न होंगे, जो चीज़ें होंगी वो आपको दिखती रहेंगी, स्ट्रेटजी कैसे वर्कआउट करता है। तो बिगनर्स के लिए बेस्ट तरीका है। अगर आप मार्केट में हो, चीज़ें सीख रखे हो, तो आप लाइव Trading से स्टार्ट कर सकते हो। मैं सी डिप्लॉयड स्ट्रेटजी पे क्लिक कर रहा हूँ, चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। लाइव ट्रेड में क्या-क्या डिप्लॉयड है, पेपर ट्रेड में क्या-क्या डिप्लॉयड है, अभी मैंने डिप्लॉय किया, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, और स्कैनर्स में क्या-क्या डिप्लॉयड है यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो समझ गए आपको स्ट्रेटजी जो है कैसे क्रिएट करनी है, कैसे उसको शेयर करना है, डिप्लॉय करना है, मैंने बता रखा है। आप जो है नोटिफिकेशंस पे आके भी देख सकते हो चीज़ों को, या फिर आप यहाँ पे क्लिक करके जो है चीज़ें देख सकते हो। जो भी आपका स्टॉक्स फाइंड हुआ है यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे जो भी आपके स्कैनर्स हैं वो आपको यहाँ दिख जाने वाले हैं, क्या स्टॉक्स फाइंड हुए हैं। यहाँ पे जो भी आपका जो है पेपर ट्रेड है वो आपको यहाँ पे दिख जाने वाला है, और यहाँ पे जो भी आपका लाइव Trading वाला है स्ट्रेटजी है वो आपको यहाँ दिख जाने वाला है। तो सिंपल है, ऐसे करके फाइंड कर सकते हो। सिंपल यहाँ भी क्लिक करोगे तो आपको वैसे ही दिखने वाला है आपको स्कैनर्स, पेपर ट्रेड और लाइव ट्रेड। तो जो भी चीज़ें होंगी यहाँ दिख जाएंगी, अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से आप बाय और सेल कर सकते हो। चीज़ें मैंने बता रखी हैं, ऐसे सिंपल है। स्ट्रेटजी का लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जो है कॉपी करके चीज़ें जो है इंप्लीमेंट कर सकते हो। इसका प्राइसिंग क्या है वो मैं बता दूं आपको एक बार। मेरा जो है अल्टीमेट प्लान है, तो मैं प्लान पे क्लिक करता हूं। अगर आप मान लो एफ एंड ओ में करते हो, अनलिमिटेड स्कैन्स करने हैं, चीज़ें आपको बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें करनी है, तो आप अल्टीमेट प्लान लें, बेटर ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे मैं कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देख लो आपको one month, three month, six month और ट्वेल्व मंथ का प्लान अवेलेबल है। वन मंथ का प्लान सिर्फ ज़ेरोधा में अवेलेबल है, बाकी में थ्री मंथ, सिक्स मंथ और ट्वेल्व मंथ का प्लान अवेलेबल है।
इसका वन ईयर का चार्ज जो है वो आपका thirteen thousand eight seventy six rupees का है। आपको फाइव मंथ का प्लान एक्स्ट्रा मिलने वाला है, मतलब सेम प्राइस में आपको twelve plus five seventeen month का अल्टीमेट प्लान मिलने वाला है। यहाँ पे आपको जो है फाइव पर्सनल हैंड लोडिंग सेशन मिलेंगे आपको streak के प्रोफेशनल के साथ, जहाँ पे अपने कंडीशंस, अपने स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करवा सकते हो। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।